खेल जीवन का आवश्यक नहीं वरन अनिवारे अंग है इनसे बच्चों में नैतिकता, सद्भावना और प्रतिभा का विकास होता है खेलों के हैं फायदे अनेक, मिलता इनसे बल बुद्धी विवेक सेंट मार्गरेट सीनियर सेकेंडरी स्कूल प्रशांत विहार में जूनियर मार्गरेटेरियन्स द्वारा वार्शिक खेलोचसव स्प्री 2020 का भवश वशांदार आयोजन किया गया खेल दिवस के उपलक्षमी, विशेश अतिथियों में श्रीमती सीमा कौशिक, अंतरराश्ट्रिय धावक जिन्होंने तेरह स्वर्णपदक प्राप्त कर देश का गौरब बढ़ाया श्रीमती अर्चना जैन, जिन्होंने पावर लिफ्टिंग में कई स्वर्णपदक जीते, इन अतिथियों के आगमन पर नन्नेवीर सैनिकों ने कदम से कदम मिलाकर मार्च पास्ट करके महमानों का भवे स्वागत किया मशाल जलाकर खेल प्रतियोगितां का विधिवत आरंभ किया गया क्योंकि मशाल की ज्वाला हमें नव उर्जा, शक्ति वस फूर्ति प्रदान करती है आकर्शक वरंगीन पोशाकों में योग करते बाल खिलाडी तथा विभिने दोड प्रतियोगितां में प्रतिभागियों का जोश व उत्साह देखते ही बनता था हूपला और हर्डल रेस, फ्लैट दोड और संतुलित दोड, थ्रीलेक दोड, आदी में बच्चों की चुस् अज़ा, उमंग, उल्लास, अपार, इनसे महके हमारा घर संसार कुछ करिये, कुछ करिये, नस-नसं मेरी खोले, हुए, कुछ करिये बस-बस बड़ा बोले, हब कुछ करिये ओ, कोई तो चल सिद फढ़िये, तू बेटर ये या मरिये चक्कते, हो Чक्कते, हो Чकते, हो चकते, हिंदियो लड़ती पतंगों में, भिड़ती उमंगों में खेलों के मेलों में, पलखाती रेलों में गन्यों के मीठे में, खत्र में छीटे में धूंडों तो मिल जाओे, तब तावों ही तो मेलन ऐसा आज निखरे और खुल के आज बिखरे, मन जाए ऐसी हो ली, रग रग मचल के बोली टस है ना मस है जी, जिद है ता जिद है जी किसना यूही पिसना यूही पिसना यूही बस करिये कोई तो चल सिद फढ़िये, तू बेतर ये या मरिये किसना यूही पिसना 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 कुछ करिये, कुछ करिये, नस नस मेरी खोले, हॉई कुछ करिये कुछ करिये, कुछ करिये, बस बस बड़ा बोले, हब कुछ करिये ओ, कोई तो चल सिद फढ़िये, तू बेटर ये या मरिये चक्ते हो चक्ते हिंदिया लड़ती पतंगों में भिड़ती उमंगों में खेलों के मेलों में पलखाती रेलों में गन्नों के मीठे में खत्तर में छीटे में धूंडों तो मिल जाए तब तावो ही तो में लंग है तो आज निखरे और खुल के आज बिखरे मन जाए ऐसी हो ली रग रग मचल के बोली डस है ना मस है जी जिद है ता जिद है जिद किसना यूही पिसना यूही पिसना यूही बस करिये कोई तो चल सिद फढ़िये तू बेतर ये या मरिये कोई को चल सिद फढ़िये तू बेतर ये या मरिये अ जब दे हो चगे इंडिया जब दे अ चगुदे हो चगे इंडियाँ स्प्री 2020 स्प्री का अगर मतलब देखा जाए तो किसी भी खास कारे को करने के लिए एक समय निर्धारित करना है आज स्प्री केवल एक एंवल स्पोर्ट्स दे नहीं है यह एक खेल उत्सव है उत्सव हमें एक सेलिबरेशन की तरह हम सेलिबरेट करना चाहिए हमारे जो स्पेशल गेस्स हैं उन्हें आपको बताया कि खेलों का क्या महत्व है जीवन के अंदर फिट रहने का तो डेफिनेटली महत्व है आज कल हमारे पुदान मंत्री जी ने भी फिट इंडिया मुवम्मेंट स्टाट किया हो है तो पेरेंट्स आपके लिए आज के वर यही मेसेज रहे कि आप भी वो खास समय निकालें अपने बच्चों को चाहे तो किसी खेलों में पाडिसिपेट कराने के लिए चाहे केवल उनको फिट करने के लिए यही हमारा आज का मैसेज है इसी लिए हमने यह कारेकरा मरेंज किया आप लोगों के लिए लिए तो एक बार सारी टीचर्स जो हमारी प्री स्कूल से फिफ्ट क्लास तक जिन्होंने बहुत मेहनत करी है तो टीचर्स के लिए हमारे स्कूल के लिए इस बारिश बहुत से जोड़ा पाड़ है आज कर प्रोग्राम ब्यांड एक्पेक्टेशन था मुझे एकदम विश्वास नहीं हो रहा था कि हमारे स्कूल के छोटे-छोटे बच्चे जिन्होंने इतनी सर्दी में जब बारिश हो रही थी इतनी ठंड हो रही थी तब भी मैदान में जाकर ये बच्चे योगा की प्राक्टिस कर रहे होते थे और स्पोर्स दे की प्राक्टिस कर रहे होते थे मुझे लगता नहीं था कि भी मुझे लगता था पैरेंट्स है कुछ पोलेंगे पर पैरेंट्स और बच्च कि जब प्राक्टिस होती है बच्चों को फिटनेस की आदत पर जाती है और ये आदत आगे भी बच्चों की चलेगी तो उनका स्वास से बहुत अच्छा रहेगा और वो जानेंगे कि इसकी महत्वता कितनी है इसके अलावा बेस्ट जूडो प्लेयर इन दिल्ली स्टेट बेस्ट जूडो कोच और इंटरनेशनल पे इंडिया के लिए मैंने तेहरा मैडल्स जीते हैं एशिन चैंपिंशिप्स में और व्ल्ल चैंपिंशिप्स खेला है और आज यहां सेंट मार्गरिट स्कूल में मौका मिला एज गेस्ट आने का छोटे-छोटे बचों से इंटरेक्शन कर रहें का तो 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 इस रेली वेरी नाइस बहुत अच्छा था एक सतरंगी धनुष की तरह अलग-अलग रंगों में बच्चे रंगे हुए और अपने एक्टिविटीज को प्रदर्शित कर रहे थे तो बहुत ही अच्छा अनुभवरा हमारा मैं अर्शना जैन, मैं कॉमन्विल्स पावर लिफ्टर हूँ मैं पाँच गोल्ड हैं, एश्या में मेरे दो गोल्ड हैं पावर लिफ्टिंग में और अभी हाल ही में मैं यूएसे में सिल्वर मेडल लेकर आई हूँ वेट लिफ्टिंग लिए हमारे जो अभी भावक हैं जो पेरिंज हैं उनमें जागरुता लाने की जरूरात है मलब दे शुट बी अवेर ओफिट की फिटनेस किती जरूरी है वो खुद फिट रहेंगे उनका खुद का डिसिप्लिन रहेगा सेल्फ डिसिप्लिन रहेगा कि आप सुबर जल्दी उठ रहे हैं एक घंटा पार्क में चाहिए दौर लगा रहे हैं चाहिए जिम जा रहे हैं चाहिए योगा कर रहे हैं चाहिए कुछ भी कर रहे हैं कुछ बही देखते हैं बच्चे लॉंग टर्म में बच्चे वही देखते हैं वही सीखते हैं कि हमारे मावाब कितने फिट हैं और बहुत प्राउड भी फील करते हैं कि हमारे मावाब इतने फिट हैं वही चीज आगे जाके काम करेगी और आजकल का माहौल बदल गया है सब फिट रहना चाहते हैं सब अच्छा दिखना चाहते हैं तंद्रुस दिखना चाहते हैं मेरा नाम उसमें सिलेक्ट टोटल टीम 12 की बनती है और खेलते लेकिन सिर्फ साथ हैं ठीक है और जब मेरे सेलेक्शन होने वाला था उसके आसपास अराउंड 80-90 गोल्स थी मेरे सेलेक्शन में इंडिया की टीम से खेलने के लिए उसमें से मैं सेलेक्ट हुए